किस तरह भोजपुरिया पावर स्टार पवन सिंह की पॉपुलैरिटी के आगे शाहरुख, सलमान और रितिक भी हुए फीके। तो चलिए आज अपना और आपको बताते हैं कि इन दिनों पावर स्टार पवन सिंह जो कुछ कीर्तिमान स्थापित कर रहे हैं वो बॉलीवुड के स्टार्स को भी टक्कर दे रहा है। जी हाँ, आपने देखा होगा कि बारिश वाला जो सॉन्ग है वो तकरीबन तीन हफ्ते तक ट्रेंडिंग में रहा है। और आपको बता दें कि अभी तक बॉलीवुड के किसी भी स्टार का कोई भी गाना हो या फिल्में हो, कुछ भी रिलीज़ होती हैं ट्रेलर, तो वो तीन हफ्तों तक ट्रेंडिंग में नहीं रहता है। और अब पवन सिंह का जो सॉन्ग जयपुर में शूट हुआ है, उनका दूसरा हिंदी सॉन्ग, आपको बता दें कि इसकी खबर लगते ही बॉलीवुड में एक हड़कंप सा मच गया है। वैसे आपको बता दें कि रीजनल सिनेमा जितना उठता है उतना ही बॉलीवुड के पेट में दर्द होता है, क्योंकि अगर रीजनल सिनेमा उठेगा तो बॉलीवुड की फिल्मों को कौन देखेगा। लोग तो रीजनल सिनेमा ही देखना पसंद करेंगे और रीजनल कलाकार अगर उठता है तो उसके पीछे लोग उसे दबाने के लिए लग जाते हैं। वैसे आपको बता दें कि पवन सिंह की जितनी ज़बरदस्त फैन फॉलोइंग है, उन्हें इन सब चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पवन सिंह के कई बार ऐसे विवाद हो चुके हैं जहां लोगों ने डायरेक्ट उनके इमेज पे सवाल उठाए हैं, लेकिन पवन सिंह के फैंस ने उनका साथ कभी नहीं छोड़ा है। तो आपको बता दें, पवन सिंह का एक ही गाना पूरे बॉलीवुड के लिए काफ़ी है, लॉलीपॉप लागलू। वैसे एक इन्फॉर्मेशन लॉलीपॉप के बारे में भी आपको दे देते हैं। ये गाना टिप्स कंपनी को बेचा गया है। आपको ये भी बता दें कि शुरू से ही जब ये गाना रिकॉर्ड हुआ, जब इस गाने को रिलीज़ टिप्स पे किया गया, तो टिप्स भी नहीं जानता था कि इस गाने को ग्लोबली इतनी सक्सेस मिलेगी, यानी देश में तो सुना ही जाएगा, विदेशों में भी इसे सुनने वालों की कमी नहीं होगी। अब ऐसे में ये जो दौर रीमिक्स का चल रहा है और गाने को नया बनाकर पेश किया जा रहा है बॉलीवुड में, तो ये काफ़ी समय से चलता आ रहा है, एक दशक बीत गए, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चलती हैं। तो उसी तरह से टिप्स कंपनी के पास भी ये ऑफ़र बार-बार आती है कि लॉलीपॉप गाने को हमें बेच दीजिए, हम इसे न्यू वर्जन में लेकर आएंगे। लेकिन टिप्स कंपनी हमेशा ये कहकर इनकार कर देती है, ये उनके पास मास्टरपीस है। तो अब आप ये समझ सकते हैं कि बॉलीवुड के जो सुपरस्टार हैं उनकी सक्सेस के आगे पवन सिंह की सक्सेस कितनी ऊपर है कि उनका एक गाना बॉलीवुड कितने सालों से चाह रहा है कि रीमिक्स कर दे, लेकिन म्यूज़िक कंपनी ही तैयार नहीं हो रही है। वैसे ये भी आपको बता दें कि टिप्स के साथ बड़े ही लंबे अंतराल बाद फिर पवन सिंह आ रहे हैं।
वैसे पवन सिंह का जो ये ये हिंदी सॉन्ग है, जिसने भी सुना है, जो कि आने वाला है, उसने ये कहा है कि लॉलीपॉप के बाद ये दूसरा गाना होगा जो सभी पर छा जाएगा। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।